जय हिंद दोस्तों। Taliban चर्चा का विषय है। Taliban से जो जुड़ी खबरें आ रही हैं, जो इनसे इंफॉर्मेशंस निकाल निकाल कर हम ढूंढ रहे हैं, समझ रहे हैं, उनसे रूह कांप रही है। और इसीलिए मेरा खासकर इंडिया और पाकिस्तान के अंदर जो Taliban के समर्थक लोग हैं, क्योंकि मैं फेसबुक के ऊपर और कई जगह पर देख रहा हूँ Taliban जिंदाबाद के नारे लगाए जा रहे हैं, और मैं इंडिया, मतलब वो लोग इंडियन भी हैं और पाकिस्तानी भी हैं, और जब क्वेटा के अंदर Taliban के समर्थन में, Taliban की जीत के समर्थन में रैली निकाली जाती है और पाकिस्तान से आवाज़ आती है और कि पाकिस्तान उसको सपोर्ट किया जाए Taliban को, और जिस तरीके से खुलकर Taliban मतलब पाकिस्तान की सरकार Taliban को सपोर्ट कर रही है, तो मेरा ये मन किया कि ऐसे सभी जाहिलों को, अनपढ़ गवारों को एक इमेज पेश करके करने की कोशिश करूं कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान में भी अगर Taliban का रूल आ जाए तो क्या हो, क्या उसमें आप जी पाएंगे। लेकिन उससे पहले छोटी सी एक इन्फॉर्मेशन दोस्तों कि अगर आप IAS PCS की तैयारी करना चाहते हैं तो आपको zero to hero series prepare करनी पड़ेगी। उसके रीज़न क्या है, क्योंकि इस सीरीज़ में हम NCERT के बेसिक कंसेप्ट्स आपको समझाने वाले हैं। और दोस्तों बिना बेसिक कंसेप्ट्स के आप UPSC की प्रिपरेशन नहीं कर सकते। बिना बेसिक कंसेप्ट्स के बारे में आप UPSC की प्रिपरेशन के बारे में सोच भी नहीं सकते। ये रामबाण है और ये ब्रह्मास्त्र है, और इसी की ब्रह्मास्त्र को चलाने के लिए जो एक बिल्कुल जिसे कहते हैं बेसिक सीरीज है, वो आपके पास जीरो टू हीरो सीरीज है। अब इसकी वजह, इसके अंदर हम साथ साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जो PT level के हैं वो भी सॉल्व करवाएंगे। तो आपकी PT की तो लगभग 100% और मेंस की लगभग 40%, क्योंकि मेंस जो है वो 40% NCERT के कंसेप्ट्स पर डिपेंड करता है, तो मेंस की 40% तैयारी हम यहाँ पर आपको करवा देंगे। दोस्तों रही बात फीस की, तो फीस हमने बहुत ज़्यादा नहीं रखी है, 500 रुपीज़ पर मंथ की इसमें फ़ीस है, ताकि किसी लगभग हर बच्चा जो है जो भी तैयारी करना चाहे वो कर सकता है और पैसे के मामले में कम से कम वो पीछे ना हटे। रही बात कॉन्टैक्ट की, तो आप इन नंबर्स पर कॉल कीजिए, अपने आप आपको हमारी काउंसलर्स बाकी सिस्टम के लिए गाइड कर देंगी, तो जल्दी से जल्दी आप बैच में शामिल हो जाइए ताकि पीछे ना रह जाए। तो अब आप सोच कर देखिए, मैं कुछ इन्फॉर्मेशंस के बिहाफ पर ये पूरा एनालिसिस कर रहा हूं कि अगर भारत और पाकिस्तान में Taliban की सरकार आ जाए तो भारत और पाकिस्तान का रूल कैसा होगा, इसके ऊपर थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं। हालांकि भारत जिस तरीके का है, हिंदू मेजॉरिटी है, तो Taliban का तो रूल आना छोड़ ही दो। फिर भी अगर किसी के दिमाग में थोड़ा बहुत फितूर है तो वो उसे समझ ले कि असलियत में होगा क्या। मैं एक छोटी सी इंफॉर्मेशन आपको कि Taliban कल्चरल कमीशन ने एक नोटिफिकेशन जारी किया और उसने ये कहा, उर्दू में है, स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, किसने कहा कि जो भी इलाके इमाम, ये जो है वो इमामों के लिए है कि जो भी इलाके Taliban ने कब्जा कर लिए हैं उनके इमाम उस एरिया में रहने वाली 15 साल की लड़कियों से लेकर जो 15 की उम्र क्रॉस कर चुकी है उनसे 45 साल तक की औरतों जो कि विधवा हो चुकी हैं, जिनकी शादी नहीं हुई है, कुंवारी लड़कियों और से लेकर विधवाओं तक की बीच की एक लिस्ट बनाए और उस लिस्ट को Taliban को भेजे। उसके आगे का ऑब्जेक्टिव क्या है? उसके आगे का ऑब्जेक्टिव यह है ताकि इन औरतों और लड़कियों को जो Taliban के लड़ाके हैं उनसे शादी करवाया जाए और उनके अम्यूजमेंट के लिए, उनकी शारीरिक इच्छाओं को पूरा करने के लिए इस्तेमाल किया जा सके। और मजे की बात, इसे जिहाद का नाम दिया है और जिहाद के लिए जो कंट्रीब्यूशन है, सेक्रीफाइस है, उसका नाम दिया है। यहां इस मूवमेंट, इस पूरे मोमेंट को समझिएगा, ये एक मानसिकता है जो बाकायदा लिखकर ऑर्डर के रूप में जारी की गई है, मानसिकता है। उसके बाद एक मानसिकता और यह भी है कि भरे बाजार में औरत को 40 कोड़े मारने की सजा दी गई क्योंकि उसके कुछ शरीर का अंग बुरके से बाहर दिख गया था। एक औरत को भरे बाजार में गोली मार दी गई क्योंकि उस पर आरोप यह था कि वो व्याभिचार कर रही है, किसी के साथ गलत काम में पाई गई है। एक एग्जाम्पल, 22 अफगान सैनिकों के सर में गोली मारने का, जो हथियार डाल चुका है, जो अफगानियों की इन तालिबानियों की शरण में आ चुके हैं, वो उन्हीं के देश के लोग हैं, उनके सर में गोली मारी गई है, 22 के 22 अफगानियों के। और ऐसे न जाने कितने कारनामे हैं जो आप लोग देखेंगे कि किसी की डेड बॉडी क्रेन पे लटकी हुई मिलेगी, किसी का कुछ, किसी का कुछ। तो अब इस तरीके की मानसिकता वाले लोग क्या इस्लाम के अंदर हैं? मेरा मानना यह है, जब पूरब और पश्चिम दोनों के दोनों धर्म के अंदर बुराइयों के अंदर फंसे हुए, धार्मिक बुराइयों में फंसे हुए थे, भारत छुआछूत से लेकर दूसरी समस्याओं में फंसा हुआ था और पश्चिम में जो चर्च है उसमें भी न जाने कितनी बुराइयां थी, तो उस इंसानियत को रास्ता दिखाने के लिए इस्लाम का जन्म हुआ था। जब पूरी दुनिया के अंदर मानवता जो है वो घुट रही थी, दबी हुई थी, बर्बाद हो रही थी, उस मानवता की रक्षा के अंदर के लिए इस्लाम का जन्म हुआ। लेकिन जो ये इस्लाम Taliban इस्लाम के नाम पर काम कर रहा है या जो अपना वर्जन ऑफ इस्लाम फैला रहा है, क्या ये एक्सेप्टेबल है? और एक इंसान की समस्या को आप तब समझ सकते हैं जब उसे अपने बारे में अपने घर के लोगों से कनेक्ट करके देखें।
आओ थोड़ा कनेक्ट कर लेते हैं। ये ऐसे आपको समझ में नहीं आएगा ये नोटिफिकेशन। ये नोटिफिकेशन तब समझ में आएगा जब आपके सामने 15 साल की या 11, 12 या 13 साल की कोई लड़की बैठी है, जो आपकी बहन, आपकी बेटी या आपकी रिश्तेदार की बेटी कोई भी हो सकती है। सोचकर देखिए, उसको आपके घर से कोई ग्रुप आए, बंदूकें AK-47 उनके पास है, और उस लड़की को उठाकर ये कहे कि 15 साल की हो गई है, अब इसकी शादी कर रहे हैं। किससे? एक ऐसे लड़ाके से जो इस्लाम के नाम पर आगे लड़ रहा है। किस लिए? कि क्यों शादी कर रहे हैं? ताकि उसकी शादी इसलिए नहीं कि उसका घर बसाए, शादी इसलिए ताकि उसकी शारीरिक जरूरतों को पूरा किया जा सके। वो तो मरने वाला है, हो सकता है आज उसकी शारीरिक जरूरत पूरी हो, आज उस 15 साल की लड़की को नोच डाले और उसके बाद वो अगले दिन जाके किसी की गोली खा के मर जाए। तो उस 15 साल की लड़की का क्या होगा? उस 15 साल की लड़की को दोबारा किसी से निकाह करवा दिया जाएगा, अगले किसी सिपाही से। वो उसे नोचेगा और जब वो मर जाएगा तो तीसरा, तीसरे के बाद चौथा। लड़की हो गई, वैश्या हो गई। यस भाई, लड़की हो गई या खिलौना हो गई कि लड़का आया, वो मतलब दरिंदा आया, उस दरिंदे ने उसका रेप किया, फिर वो चला गया, फिर दूसरा आया, दूसरे ने निकाह का ड्रामा करके रेप किया, फिर तीसरा आ गया, तीसरे ने किया। कब तक जिंदगी क्या रह गई? ये आप तब तक नहीं समझेंगे जब तक आप इसे अपने घर की किसी बेटी का चेहरा लगाकर नहीं देखेंगे। आपको Taliban की दरिंदगी समझ में आ जाएगी। उसी तरीके से दूसरा एग्जाम्पल ये कि भाई आप सोचकर देखिए, आपकी घर की महिला कोई माता या बड़ी बहन या भाभी या वाइफ बाजार गई है और गलती से उसका, और पहली बात तो बाजार जा रही है तो उसके साथ में कोई ना कोई मर्द होना चाहिए। यहां हमारी बहनों को भी समझना चाहिए, जो मुस्लिम बहनें हैं जिनके हस्बैंड या भाई या कोई भी ये कह रहे हैं कि Taliban को सपोर्ट करना चाहिए, उन जाहिल अनपढ़ गवारों को समझाओ कि असलियत में है क्या मामला। उन जाहिल अनपढ़ गवारों को समझाओ कि दरिंदों का साथ देने का मतलब यह है कि कल को वो दरिंदा हमारे घर में आकर अगर बैठेगा तो हम क्या देखेंगे, तो हम क्या करेंगे। घर की महिला सोचकर देखिए, Taliban रूल अगर घर में है, आपके देश में है, तो घर की महिला बाजार जाने के लिए किसी ना किसी लड़के का हाथ पकड़ के जाएगी, जो छोटा सा ही क्यों ना हुआ। यानी वो 5 साल के लड़के का जो दिमाग है वो उस 20, 25, 30 साल की महिला के दिमाग से ज्यादा मैच्योर्ड है। कहां का डाइकोटॉमी है ये, किस जाहिल अनपढ़ गवार ने किया, लेकिन तालिबानी दरिंदे ये कर रहे हैं।
यस, ये कर रहे हैं। और उनके लिए वो जो मर्द है, लड़का है, 5 साल का ही क्यों ना हुआ, 7 साल का ही क्यों ना हुआ, वो ज्यादा कामयाब है, ज्यादा दिमागदार है कंपैरेटिवली उस महिला के। और उसके बाद गलती से अगर उस महिला का हाथ या पैर या बुरके में से कोई भी एक शरीर का अंग, या हो सकता है बाहर खड़ा हुआ एक Taliban का दरिंदा, तालिबानी दरिंदे को उसका बुर्का पहनना पसंद नहीं आया, उसके बाल पकड़ के चौक के ऊपर बीच रास्ते में खड़ा करे और तमाशबीन बने हुए आप खड़े देख रहे हैं कि इस औरत का यह गुनाह है, कोई सबूत नहीं, कुछ नहीं, सिर्फ यह गुनाह है और इसको 40 कोड़े मार रहा हूं। यस, 40 कोड़े मार रहा हूं और बीच सड़क पे आपकी माता या आपकी बहन को वो तालिबानी दरिंदा 40 कोड़े मार रहा है। मैं ऐसा बना रहा हूं, और वो इसलिए ताकि आप उस दर्द को महसूस करें जो अब आने वाले समय में अफगानिस्तान की महिलाएं और बच्चे, खासकर महिलाएं, छोटी छोटी बच्चियां उस दर्द को झेलेंगी। उसे तब तक आप नहीं झेल सकते जब तक आप उस लड़की जो पिट रही है, जिसको 40 कोड़े चौक पे खड़े होकर मारे जा रहे हैं, उसकी जगह आप अपने घर की किसी महिला को इमेजिन नहीं कर रहे। जब आपको वो दर्द तब तक महसूस नहीं होगा जब तक आप ये ना देखें कि एक बंदा जिसको दाढ़ी नहीं रखने की आदत है, उसने दाढ़ी कटवा ली है और सड़क के ऊपर उसको 40 कोड़े मारे जा रहे हैं। पॉसिबली आपके पिताजी को 40 कोड़े मारे जाएं या आपको 40 कोड़े सिर्फ इसलिए मारे जाएं क्योंकि आपने दाढ़ी कटवा ली। यस, या हो सकता है आपने किसी Taliban के किसी सिपाही के साथ या किसी अफसर का की नाफरमानी करी हो, उसने आपको, हो सकता है ऐसा पॉसिबल है, दरिंदगी के अंदर कुछ भी पॉसिबल है और ऐसा होता है। बहुत सारी खबरें पुराने वाले Taliban की जो छन छन के आती हैं, उनमें से जिस तरीके से बातचीत निकलती है कि भाई कि कुछ लोगों को क्रेन मारकर क्रेन से इसलिए लटका दिया क्योंकि उन्होंने अपनी बेटी का निकाह तालिबानी नेता से करने से मना कर दिया था, तो उसके ऊपर दूसरा कोई आरोप लगाकर क्रेन से लटका दिया और एक हफ्ते तक लाश टंगी रही। अब ऐसे में क्या इस्लाम के नाम पर जो दरिंदगी Taliban दिखा रहा है, क्या वो जायज है? क्योंकि इस्लाम तो ऐसा है नहीं। और अगर आपका मानना यह है कि इस्लाम यही है तो आप दोबारा से कुरान पढ़े तो शायद शांति का वो पैगाम आपको समझ में आ जाए। और अगर ऐसा आपके दिमाग में है तो मेरे ख्याल से आप दोबारा फिर इस नाम को बदनाम कर रहे हैं। एक बार सोच कर देखिए आपको कैसा देश चाहिए और किस जगह आप रहना चाहते हैं। ये चीजें दूर से सुनने में बहुत अच्छी लगती हैं कि जरा से उसके अंदर कानून इतना सख्त है, सख्त पिंजरे में रह रहे होते हैं लोग।
और इसमें सबसे ज्यादा खतरा उन महिलाओं को है, उन लड़कियों को है जो कि इस समय पर Taliban में रह रही हैं। उनके छठी क्लास से ऊपर पढ़ने की परमिशन नहीं है, उनको छठी क्लास से ऊपर पढ़ने की परमिशन नहीं है। उनको घर से बाहर निकलने की, मेकअप करने की, हर वो काम जो एक इंसान अपने लिए करता है आज़ाद परिंदा बनके, वो करने की परमिशन नहीं है। बुर्का पहनना बुरी बात नहीं है, लेकिन अगर बुर्के में कोई समस्या आ जाए तो वो आपको अधिकार हो कि आप उसे देखें। कोई तालिबानी दरिंदा बाहर खड़ा होके आपको सिर्फ इसलिए कोड़े मार दे कि तूने बुर्का ढंग से नहीं पहना, तो क्या आप उस रूल को एक्सेप्ट कर पाएंगे? नहीं। तो आप उसको साइलेंट सपोर्ट देने वाले व्यक्ति का विरोध क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि जिस तरीके से फेसबुक के ऊपर पोस्ट डाली जा रही है कि I support Taliban, अबे जाहिल अनपढ़ गवार, ये सोच कि तेरे घर की महिलाओं के साथ अगर ऐसा किया जाएगा तो तुम कहां जाओगे। और अगर आप अपनी 15 साल की बहन को किसी दरिंदे को इस तरीके से सौंपने के लिए तैयार हैं तो भाई धन्य है तेरी बुद्धि पे जो Taliban को सपोर्ट कर रहा है। Taliban मानसिकता है और एक ऐसे दरिंदों की मानसिकता वाला समूह है जिन्होंने लगभग लगभग 3 करोड़ अफगान औरतों, मतलब 1.5 करोड़ अफगान औरतों बच्चों को बंधक बना लिया है। वो औरतें और बच्चे अपने मन से सांस तक नहीं ले सकती, बाजार घूमने और दूसरी चीजों को तो छोड़ दो, पढ़ने लिखने को तो छोड़ दो। तो हर पाकिस्तान के अंदर हर पाकिस्तानी और हर हिंदुस्तानी जो Taliban को सपोर्ट कर रहा है, एक बार इस वीडियो को देख के कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना कि असलियत में क्या आप ऐसी जिंदगी जी पाओगे। और अपने घर की महिलाओं से भी पूछना कि क्या वो सड़क पर 40 कोड़े सिर्फ इसलिए खाने को तैयार हैं कि उन्होंने बुर्का ढंग से नहीं पहना या इस तरीके से नहीं पहना जिस तरीके से एक तालिबानी चाहता है। या क्या वो 15 साल की अपनी बेटी को एक तालिबानी लड़ाके के बिस्तर की शोभा बढ़ाने के लिए भेज सकता है? यस, अगर ऐसा है ना, और अगर आप इसका फिर भी समर्थन करते हो तो आप में और एक जानवर में कोई फर्क नहीं है। एक ऐसा इंसानी जानवर जिसको सिर्फ और सिर्फ धर्म के नाम पे वो अंधा हो चुका है और अपने ऊपर वो समझ नहीं पा रहा कि वो किस खड्डे में जा रहा है। समाज बुद्धि का प्रतीक होता है, समाज सोच क्या रहा है उसका प्रतीक होता है। अफगानिस्तान के लोग नहीं सोच पा रहे तो नतीजा उनकी गुलामी के रूप में दिखाई दे रहा है। Taliban केवल और केवल लगभग लगभग आधी आबादी जो महिलाओं और बच्चों की है उन्हें गुलाम बना रहा है और कुछ नहीं कर रहा। और जो लोग इस समय समर्थन कर रहे हैं उन्हीं के घर वालों की लाशें क्रेन पर टंगी हुई दिखाई देंगी थोड़े दिन के अंदर, देख लेना, मैं कह रहा हूं। धन्यवाद।